और इस वक्त हमारे साथ मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के एक कद्दावर नेता और खजुराहो लोकसभा क्षेत्र से सांसद वीडी शर्मा मौजूद हैं। एनआरसी और सीएए को लेकर देश भर में जो अराजकता फैली है, देश भर में जो उपद्रव हुआ है, उसको लेकर एक काउंटर, एक डिफेंस जो कैंपेन चला रही है भारतीय जनता पार्टी, उसी के तारतम्य में वीडी शर्मा आज छतरपुर में हैं और इस कैंपेन की शुरुआत कर रहे हैं। सबसे पहले उनसे बात करते हैं इसी कैंपेन के बारे में। जी, क्या उद्देश्य है इस कैंपेन का, क्या चाह रही है भारतीय?
देखिए, सबसे पहले तो मैं एक बात कहना चाहूँगा कि अराजकता फैली नहीं है, अराजकता फैलाने का प्रयास किया है।
नहीं, बीस लोग मारे गए उत्तर प्रदेश में।
और उस, उस वो यही मैं कह रहा हूँ ना, ये फैलाने का प्रयास कांग्रेस, वामपंथी और ऐसे तथाकथित विपक्ष के लोग जो देश हित में कभी काम करना ही नहीं चाहते, ये इन लोगों ने देश के अंदर अराजकता फैलाने का प्रयास किया है। जहाँ तक सीए का सवाल है, जो कानून बना है, बहुत स्पष्ट तौर पर माननीय गृह मंत्री जी ने, माननीय प्रधानमंत्री जी ने इस बात का उल्लेख कर दिया संसद के अंदर, संसद के बाहर, कि ये जो कानून है, ये कानून किसी की नागरिकता लेने का नहीं, लोगों को नागरिकता देने का कानून है। और ये उन लोगों के लिए जो स्पेसिफिक तीन देश हैं, जहाँ पर अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, जहाँ पर अल्पसंख्यक धार्मिक आधार पर प्रताड़नाएँ जिनको मिल रही हैं और जो शरणार्थी बनकर के भारत के अंदर आए हैं, उन लोगों के लिए ये कानून अमेंडमेंट किया है। तो जब ये इतनी सारी बात क्लियर होने के बाद भारत के अंदर जो अल्पसंख्यक उनका कोई लेना देना नहीं है इससे, तो ये भ्रम फैलाने का काम और लोगों को कहीं ना कहीं झूठ बोल करके जो प्रयास किए हैं, जो कांग्रेस ने किए हैं, इसलिए इसको लेकर पूरे देश के अंदर भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में बूथ लेवल तक, प्रबुद्ध लोगों से लेकर समाज के हर वर्ग तक हम इस बात को ले जाने का प्रयास कर रहे हैं कि सीएए कानून क्या है।
नहीं, लेकिन विपक्षी जो बात कर रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि आपने संविधान के साथ छेड़छाड़ की है, जो कानून में धर्मों का उल्लेख हो गया है, क्या उसमें सिर्फ अल्पसंख्यक लिखा नहीं जा सकता था?
देखिए, मेरा ऐसा मानना है कि वो उनको तो केवल उनके पास किसी प्रकार के कोई आधार नहीं होने के कारण मोदी जी का जिस प्रकार का काम है, मोदी जी देश के लिए जिस भावना से काम कर रहे हैं, आज उससे वो आहत हैं कि हम करें तो करें क्या। देश के संविधान में नागरिकता देने का अधिकार भारत की संसद को कानून के तौर पर संविधान ने दिया है कि कानून बनने का अधिकार किसका है, वो संसद का है और संसद कानून बना रही है। कि आज हमको जो जरूरत है उन लोगों के लिए जिनकी पीड़ा और दर्द ये देश महात्मा गांधी से लेकर के किन किन लोगों ने इनके बारे में चिंता ही नहीं की है कि जो लोग पाकिस्तान के अंदर प्रताड़ित हो रहे हैं धार्मिक आधार पर, माँ बेटियों के साथ क्या नहीं हो रहा है, उनके साथ बलात्कार हो रहे हैं।
नहीं, लेकिन कान नहीं, लेकिन उस, उसमें धर्मों का उल्लेख नहीं था ना। लेकिन
मेरा ये कहना है कि बहुत स्पष्ट है ना कि वहाँ पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश ये इस्लामिक कंट्रीज हैं, डिक्लेयर्ड हैं, उनके संविधान में है, तो वो अल्पसंख्यक नहीं है।
नहीं, बहुत सारे लोग कह रहे हैं वहाँ अहमदिया मुसलमान भी हैं जो संवैधानिक तौर पे मुसलमान नहीं है।
मेरा मेरा ये कहना है कि मेरा ये कहना है कि इस्लामिक कंट्री डिक्लेयर्ड होने के बाद वहाँ का मुस्लिम अल्पसंख्यक नहीं है।
इसलिए जो अल्पसंख्यक हैं और उनको धार्मिक आधार पर प्रताड़नाएँ वहाँ मिल रही हैं, इसलिए तो वो यहाँ पर शरणार्थी बनकर के आ रहे हैं। तो उनकी चिंता, उनका दर्द क्या कांग्रेस को नहीं लगता? गांधी जी ने क्या झूठ बोला था? क्या नेहरू जी ने उस समय का वो गलत बोला था? इंदिरा गांधी ने जो किया वो गलत किया था क्या? इसलिए आज का जो नेतृत्व है उसके पास कोई किसी प्रकार के मुद्दे नहीं होने के कारण वो लोगों में झूठ फैलाने का जो प्रयास है और कानून बनाने का अधिकार लोकतंत्र में भारतीय संविधान ने भारतीय संसद को दिया है, जो लोकसभा राज्यसभा के अंदर कानून बनाए।
नहीं, लेकिन नागरिकता संशोधन कानून तो हो गया, लेकिन जब इसको सीएए को हम एनआरसी के साथ कंबाइंड करके देखते हैं, समायोजित करके देखते हैं, तो जो स्थिति आसाम में बनी, 19 लाख लोग आ, जी।
देखिए देखिए देखिए, ये ही भ्रम फैलाने के प्रयास है। आसाम के अंदर किसने कानून बनाने की बात की?
नहीं, किसी ने भी बनाई, लेकिन 19 लाख लोग बेघर हो गए।
आसाम के आसाम के अंदर आसाम के अंदर देश के सर्वोच्च न्यायालय ने कहा वहाँ की परिस्थिति को देख करके, और क्या ऐसी परिस्थिति पूरे देश के अंदर बनवा दें क्या घुसपैठिए आए, कुछ भी करें, डेमोग्राफी पूरे देश की चेंज कर दें, पूरे ऐसे लोगों को आगे भर दें, ऐसा नहीं है।
हम्म। हाँ हाँ। नहीं, लेकिन 19 नहीं, लेकिन फिर उस भारतीय जनता पार्टी उससे बैक क्यों हुई?
मेरा ऐसा मानना है कि माननीय प्रधानमंत्री ने बहुत स्पष्ट कहा है कि सीए के बारे में अभी हमने कोई योजना नहीं बनाई है।
एनआरसी के बारे में।
एनआरसी के बारे में, एनआरसी के बारे में कोई योजना हमने नहीं बनाई है। तो अब उसके बारे में मुझे क्या कहने की आवश्यकता है? जब माननीय प्रधानमंत्री ने कह दिया कि भाई हमने इस प्रकार की अभी एनआरसी पर कोई बात नहीं हुई है, तो इससे ज़्यादा और क्या हो सकता है?
नहीं, मैं मैं मेरा एक सिंपल मेरा एक सिंपल सवाल है। जो स्थितियाँ आसाम में बनी कि 19 लाख लोगों के पास दस्तावेज नहीं थे और फिर उन्हें कह दिया गया कि वो बाहरी हैं, फिर हालाँकि उसको मेकओवर करने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी ने की और नागरिकता संशोधन कानून लेकर आई। क्या आप गारंटी दे सकते हैं कि देश भर में जब एनआरसी लागू होगी तब ऐसे बहुत सारे लोग दस्तावेज के अभाव में बाहर नहीं हो जाएँगे?
नहीं होंगे ना, नहीं होंगे, लेकिन जो घुसपैठी होंगे वो तो होंगे। वो क्यों नहीं होंगे? जो घुसपैठिए हैं, मेरा ये कहना है कि नहीं, हिंदू बिल्कुल नहीं होंगे, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं होगा जो वैध है, लेकिन जो घुसपैठिए बनकर के आए हैं, जो भारत को स्थिर करना चाहते हैं, भारत की सुरक्षा में सेंध लगाते हैं, क्या इनको भी वैध घोषित कर देना चाहिए?
नहीं, ग्यारह लाख ग्यारह लाख हिंदू भी बाहर हुए आसाम में।
क्या इनको भी सब कुछ बना देना चाहिए? आसाम के अंदर क्या हुआ? आसाम के अंदर यही हुआ ना, आसाम के अंदर घुसपैठियों को लेकर के कहानी बनी ना कि जो घुसपैठिए आए उन पर तो सुप्रीम कोर्ट ने कानून बनाने की क्यों, क्यों बात की? इसीलिए की ना कि भाई कानून बनना चाहिए और तय होना चाहिए कि कौन घुसपैठिया है और कौन यहाँ का नागरिक है। तो आज ये जो इशू है सीए, ये तो शुद्ध तौर पर जो हमारे शरणार्थी हैं ये उनके लिए है।
नहीं, लेकिन राहुल गांधी और प्रियंका गांधी कह रहे हैं कि ये नोटबंदी टू है, लोगों को देश भर के लोगों को लाइन में लगाने के।
राहुल गांधी प्रियंका गांधी को, राहुल गांधी प्रियंका गांधी को, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी तो केवल, अब मैं ये कहूँ कि उनको कुछ आता नहीं है, ठीक बात नहीं है, ये मेरे लिए ऐसा कहना किसी बड़े लीडर की अच्छी बात नहीं है।
नहीं, वो कह रहे हैं कि देश भर को लाइन में लगा दिया।
लेकिन वो ये कहें, लेकिन वो ये कहें कि साहब जो है आपसे वो आधार मांगेंगे, फिर आपसे ये डॉक्यूमेंट मांगेंगे, फिर आप ही बाहर हो जाएँगे, ये तो भ्रम है, झूठ है।
मांगेंगे ना, कुछ तो मांगेंगे।
ये क्यों नहीं मांगेंगे आप?
हाँ।
मैं, मैं ये कह रहा हूँ, मैं भारत का नागरिक हूँ और भारत की सुरक्षा के लिए अगर मुझसे चार डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं तो क्या गलत है?
हाँ।
आपने आधार कार्ड बनाया, आपने नहीं मांगे, आपने नहीं मांगे क्या?
हम्म।
और ये इस पर भी गृह मंत्री जी ने स्पष्ट कहा कि जो डॉक्यूमेंट्स हम एनपीआर की जो बात अभी चल रही है उसमें मांगेंगे, अगर नहीं है तो ये कोई ऐसा नहीं कि वो नहीं है तो उसको बाहर कर देंगे, ऐसा नहीं है।
ऐसा नहीं है। भाई आधार कार्ड कांग्रेस ने बनाए, क्यों बनाए भैया? आइडेंटिटी के लिए बनाए। आपने डॉक्यूमेंट्स नहीं मांगे क्या? तो तब ठीक था, लेकिन हमको ये लगा कि ठीक है, इसलिए हमने विरोध नहीं किया। और आप आज अगर ये करने का प्रयास कर रहे हैं, आप किसी दूसरे देश के अंदर जाकर के रह के दिखा दो, कैसे दिखा दोगे? आप घुस के दिखा दो, आप ट्रेन से लेकर के किसी सीमा से लेकर के एयरपोर्ट से लेकर घुस के दिखा दो।
चलिए, एनआरसी को लेकर बहुत सारे सवाल अभी बाद में आएँगे जब आपकी सरकार उसकी लेकर योजना बनाएगी। आपके क्षेत्र से संबंधित कुछ सवाल कर लेते हैं। आप बहुत एक्टिव हैं लोकसभा में अपने क्षेत्र को लेकर, लेकिन खजुराहो में जो एक बूम आना चाहिए टूरिस्ट सर्किट में, वो नहीं आ पा रहा है। हर बार सिर्फ बातें होती हैं। एक टूरिस्ट सर्किट के निर्माण की चर्चा आपने अपने लोकसभा इलेक्शन के दौरान कही थी, वो अभी तक नहीं बन पाया। उसको लेकर क्या चल रहा है?
नहीं नहीं, देखिए, इस पर काम काफ़ी तेज़ी से बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। क्या है कि खजुराहो के टूरिज्म को बढ़ाने के लिए कनेक्टिविटी सबसे बड़ा हिस्सा है। कनेक्टिविटी में अभी कुछ कदम हम चले हैं, मैं ये नहीं कहता हूँ कि बहुत हम चल गए हैं। अब ये हम भी ये प्रयास कर रहे हैं कि आज एयर इंडिया पर डे हो गया, आज विस्तारा की फ़्लाइट शुरू हो गई, और मुझे ऐसा लगता है कि एक बहुत अच्छा अवसर ये है कि माननीय प्रहलाद प्रहलाद पटेल जी हमारे कैबिनेट मिनिस्टर हैं टूरिज्म के, प्रहलाद जी और हम लोग मिलकर के अभी पुरी जी से मिले थे और स्पाइस जेट के मालिक से भी बात हुई है। मुझे लगता है कि जल्दी ही खजुराहो नई दिल्ली डायरेक्ट फ्लाइट शुरू होने की संभावनाएँ प्रबल हैं स्पाइस जेट की, वो इस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं।
ट्रेन रूट को लेकर भी कुछ चल रहा है
और ट्रेन रूट को लेकर के अभी कुरुक्षेत्र से खजुराहो सीधी ट्रेन अभी आने वाली है, तय हो गया। वो सीधी ट्रेन दिल्ली से मतलब कुरुक्षेत्र से चलेगी और सीधे खजुराहो आएगी।
उसकी कोई डेट डेट वगैरह कुछ?
और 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 इसके बारे में एक चीज़ और बता देता हूँ कि हमने जो झांसी तक आपकी जो गतिमान आती है उसके बारे में हमने बात की है, लेकिन उसमें दिक्कत ये आ रही है कि इंजन चेंज करना पड़ेगा। तो अभी ये अल्टरनेट हो रहा है कि एक शटल जो है इंटरसिटी जैसी, वो गतिमान को कनेक्ट कर रहा है खजुराहो। ये इस पर सैद्धांतिक सहमति कुछ बन रही है कि ऐसा प्रयास करें कि पहले उसको जोड़ें, और हो सकता है कि बाद में हमने मांग की है गतिमान को वहाँ तक जोड़ा जाए। मैंने तो ये भी कहा है कि शताब्दी जैसी ट्रेन या जो कटरा के लिए वंदे भारत जाती है, ऐसी कोई ट्रेन हमको सीधे दिल्ली से खजुराहो तो देना चाहिए। टूरिज्म रूट है ये पूरा, तो इस पर भी कुछ बात अभी हो रही है। मैं ऐसा मानता हूँ कि इस दिशा में ट्रेन फ्लाइट कनेक्टिविटी भी काफ़ी अच्छी बढ़ रही है। जबलपुर से शुरू हो गई और अभी कुछ जो छोटी छोटी चीज़ें जहाँ संभावनाएँ बन सकती हैं वो हम करने का प्रयास कर रहे हैं। और झांसी से लेकर के इलाहाबाद तक का जो फोर लेन है ये लगातार गति से आगे बढ़ रहा है, और मैं ऐसा मानता हूँ कि जब ये पूरा हो जाएगा तो इसके कारण से भी टूरिज्म को बहुत बढ़ावा इस क्षेत्र को मिलेगा।
अच्छा, एक सर्किट की बात चल रही थी कि हम ओरछा को कनेक्ट करेंगे, हम खजुराहो को कनेक्ट करेंगे, हम पन्ना को कनेक्ट करेंगे, तो एक पूरा बुंदेलखंड के
तो ये इसी से ये इसी से आ रहा है। मेरा ये कहना है कि जैसे ये आपका फोर लेन हो रहा है, फ़्लाइट कनेक्टिविटी हो रही है, ट्रेन की कनेक्टिविटी हो रही है, इसी से टूरिज़्म सर्किट बनेगा। एक हमने रूट के बारे में नितिन गडकरी जी को मैंने पत्र दिया था कि जितने भी हमारे टूरिस्ट प्लेसेस हैं उन पर जैसे कालिंजर से खजुराहो, एक हमने उसकी बात की कि एक रोड जो है कालिंजर से खजुराहो तो उससे जुड़ता है तो उसके कारण से भी बहुत कुछ लाभ मिलेगा। तो ऐसे टूरिज़्म सर्किट के बारे में भी अभी ये चल रहा है। और एक अच्छी बात यह है कि भारत के अंदर जो अभी टूरिज़्म का जो एक प्लान पूरा बना है उसमें सत्रह स्थानों को तय किया है, उनमें से खजुराहो भी एक है डेवलपमेंट के लिए। तो इसलिए मैं ऐसा मानता हूँ कि उस सर्किट के अंदर खजुराहो है और खजुराहो अच्छी स्थिति में आगामी समय में एक अच्छा टूरिज्म यहाँ पर डेवलप होगा। पन्ना को कनेक्ट इसलिए किया है कि कहीं ना कहीं पन्ना अगर कनेक्ट होगा तो लोग जो है टाइगर रिजर्व देखने के लिए भी एक लोगों में चार्म रहता है, तो लोग रुकेंगे, रुकेंगे तो रोजगार बढ़ेगा।
लेकिन वर्ल्ड हेरिटेज होने के बाद भी खजुराहो की जो मेडिकल फैसिलिटी है उसको लेकर समय समय पर चिंता जताई जाती है। अभी आप हालाँकि कह रहे थे कि एक मेडिकल कॉलेज वहाँ के लिए सैंक्शन हुआ है, क्या है उसके?
नहीं नहीं, ये बात आपने बिल्कुल ठीक कहा कि मेडिकल फैसिलिटी केवल खजुराहो नहीं, इस पूरे क्षेत्र में ही बहुत कमज़ोर है। मैं ऐसा मानता हूँ पन्ना है, हमारा खजुराहो है, छतरपुर है, इस रीजन में मेडिकल के अच्छे कोई हॉस्पिटल भी नहीं है। हमने अभी स्वास्थ्य मंत्री से मिलकर के बात की है, लेकिन एक अच्छी बात यह है कि छतरपुर को मेडिकल एक कॉलेज यहाँ पर मिला है। ये मेडिकल कॉलेज यहाँ पर जब शुरू होगा तो इसके कारण से भी बहुत सारी सुविधाएँ यहाँ पर बढ़ेंगी। खजुराहो के बारे में ख़ास तौर पर मैंने ये एक दो बात करने का प्रयास किया है कि खजुराहो विश्व का एक वर्ल्ड हेरिटेज है, यहाँ पर विश्व पर्यटक बहुत आते हैं, दुनिया के पर्यटक बहुत आते हैं, तो उनका योग के प्रति अट्रैक्शन बहुत है। तो मैंने जो अपने आयुष मंत्री हैं उनसे ये मांग की है कि एक अंतर्राष्ट्रीय योग केंद्र बड़ा यहाँ पर बने। प्रशासन भी इस बात को चाहता है। तो एक अंतर्राष्ट्रीय योग केंद्र बनने की जो बात है ये इस पर हम फोकस कर रहे हैं। मैंने उनको पत्र भी दिया है, उन्होंने सैद्धांतिक सहमति भी दी है कि इसको लेकर के अगर राज्य शासन हमको ज़मीन दे देता है तो हम ये सेंशन कर सकते हैं। एक हमने इंटीग्रेटेड आयुष हॉस्पिटल, जिसके अंदर योग, नेचुरोपैथी, आयुष, ये सारी चीज़ें रहती हैं और वो बड़ा वेल फर्निश्ड रहता है, वेल इक्विप्ड रहता है, उसको लेकर के भी ये चर्चा उनसे हुई है। इसको लेकर के भी मैंने पत्र दिया है, उस पर भी उन्होंने कहा है कि हम एक इस प्रकार का 50 बेडेड इंटीग्रेटेड हॉस्पिटल रहता है आयुर्वेद का, उसमें सारी चीज़ें होती हैं, वो हम खजुराहो को दे सकते हैं। क्योंकि आयुर्वेद आने से ये होगा कि लोग आयुर्वेद में ट्रीटमेंट के लिए, बाकी पैथी के लिए रुक सकते हैं, तो टूरिस्ट को रुकने का अवसर मिलेगा, तो इससे रोजगार और टूरिज्म बढ़ेगा। तो ये भी प्रयास अभी इसके माध्यम से कर रहे हैं। लेकिन ये बात मैं बिल्कुल सहमत हूँ कि इस क्षेत्र में कहीं ना कहीं मेडिकल की फैसिलिटी हमको बहुत आवश्यक है, जिसके लिए हम भी चिंतित हो, मैं भी इस पर कुछ काम और करने का प्रयास करूँगा।
एक सवाल मध्य प्रदेश की सरकार को लेकर कि अभी लगभग छः आठ महीने पहले आपके तमाम बड़े नेता जो मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता हैं, वो आए दिन बयान देते थे कि हम कभी भी सरकार गिरा देंगे, ये सरकार लूली लंगड़ी सरकार है, कांग्रेस की सरकार कभी भी गिर जाएगी। लेकिन जिस दिन से हनी ट्रैप कांड शुरू हुआ है, उसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई है, वो स्टेटमेंट भी बंद हो गए हैं और सरकार के खिलाफ एक हमलावर जो तेवर थे वो ख़त्म हो गए हैं। क्या कारण है?
कहाँ हमलावर तेवर खत्म हुए हैं? हमारे हमला तो और बढ़ रहे हैं तेज़ी से। और जहाँ तक देखिए बिल्कुल फैक्ट है, किसी नेता ने ये हमारे नेतृत्व ने कहा होगा तो गलत नहीं कहा, सरकार लंगड़ी लूली ही है। और ये सरकार कोई काम भी नहीं कर रही है, ये सरकार तो केवल इस पर काम कर रही है।
पाँच साल चलेगी कि नहीं चलेगी?
अब ये तो देखिए ऐसा है कि ये तो परिस्थितियों के ऊपर है। हमको जनता ने मैंडेट दिया है कि हम सशक्त विपक्ष दें। आज भारतीय जनता पार्टी का हमारा प्रदेश का नेतृत्व तो सशक्त विपक्ष की भूमिका में काम कर रहा है और इस सरकार को एक्सपोज भी कर रहा है कि कितनी झूठ बोलती है। झूठ बोलने में रिकॉर्ड बनाने वाली ये सरकार है।
ऐसा कहा जा रहा है कि शिवराज के अलावा कोई बड़ा विकल्प नहीं है पार्टी के पास, इसलिए शायद तोड़फोड़ नहीं हो पा रही है।
देखिए देखिए देखिए, शिवराज जी हमारे बड़े नेता हैं। शिवराज जी हमारे मध्य प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री रहे हैं। उन्होंने मध्य प्रदेश को जितना दिया है, मुझे लगता है कि शायद आज तक किसी और ने नहीं दिया होगा जितना उन्होंने यहाँ पर काम किया। भारतीय जनता पार्टी में माननीय उमा जी, माननीय शिवराज जी, माननीय बाबूलाल गौर, इससे पहले माननीय सुंदरलाल पटवा जी, कैलाश जोशी जी, इन लोगों ने जो काम किए, ये भारतीय जनता पार्टी का हमारा जो नेतृत्व की श्रृंखला है ये लगातार काम कर रही है। और आज का जो हमारा नेतृत्व है, ये मध्य प्रदेश के अंदर एक अच्छा विपक्ष, सशक्त भूमिका, सक्रियता के साथ भूमिका निभाने का सब मिलकर के काम कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी में सामूहिक नेतृत्व काम करता है, हम सब मिलकर के काम करते हैं। इसलिए मैं ऐसा मानता हूं कि इस दिशा में इस सरकार को एक्सपोज करने का काम भाजपा का नेतृत्व कर रहा है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमें समय देने के लिए, इंटरव्यू के लिए। तो ये थे वीडी शर्मा, भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और खजुराहो से लोकसभा के सांसद। इस मुलाकात में इतना ही। सुबोध त्रिपाठी के साथ अंकुर यादव, नमस्कार।